कई दौर की बैठक और मुलाकात के बाद महाराष्ट्र विकास आघाड़ी में शिवसेना ने अपने सत्रह उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। लेकिन ऐलान क्या किया, महाराष्ट्र विकास आघाड़ी में नाराजगी निकलकर सामने आ गई। Congress के नेता भी नाराज हैं, मुंबई Congress के नेता नाराज हैं कि ऐसी सीटों पर भी शिवसेना ने अपने उम्मीदवार डिक्लेयर कर दिए जहां Congress के उम्मीदवार चुनाव लड़ते रहे हैं या फिर Congress की परंपरागत सीट रही है। अब तो ये माना जा रहा है कि शिवसेना की दादागिरी इस हद तक नजर आई कि Congress को खैरात में एक टिकट मुंबई में मिलने जा रहा है। ये शब्द हैं संजय निरुपम के। हमारे साथ इस पूरे विषय पर बात करने के लिए जिशान सिद्दीकी हैं, जो कि सबसे युवा विधायक हैं Congress के। जिशान भाई, सबसे पहले तो आपने देखा कि आज सुबह होते ही शिवसेना ने अपने सत्रह उम्मीदवारों की घोषणा कर दी। किस तरह से देखते हैं इस लिस्ट को?
देखिए, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और ये कोई नई बात नहीं है। शिवसेना की जो दादागिरी आप कह रहे हो, ये जब हमारी अलायंस शुरू हुई थी चार साल पहले, साढ़े चार साल पहले, ये तब से ही हो रही थी। मेरे साथ अन्याय तो स्टार्टिंग से ही हो रहा था और तभी भी Congress पार्टी के किसी लीडर ने कुछ कहा नहीं था और आज उन सबके सामने ये चीज आ रही है। और सांगली की जो सीट है वो पारंपरिक हमारी सीट रह चुकी है, मुंबई साउथ सेंट्रल की सीट है। कल को ये भी हो सकता है कि हमने अगर कैंडिडेट अनाउंस नहीं किया तो नॉर्थ सेंट्रल पे भी वो अनाउंस कर ले और हमारे लीडर्स कुछ कहेंगे भी नहीं। आ, हमारे घर बचाने से ज्यादा उनको अलायंस बचाने की ज्यादा पड़ी है और ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। कार्यकर्ता नाराज है, अलायंस से नाराज है और मैं पहले भी कहा हूं कि हमारा असली दुश्मन शिवसेना यूबीटी ही है, बीजेपी तो बाद का दुश्मन है।
तो मुंबई में लोकसभा की छह सीटें हैं और इन छह सीटों में से क्या शिवसेना पांच पर लड़ेगी और Congress सिर्फ एक पर लड़ेगी?
जी, मैं तो यही कह रहा हूं कि Congress पार्टी अगर जल्द कैंडिडेट नहीं डिक्लेयर करी तो शिवसेना यूबीटी का भरोसा नहीं, वो कल उठ के छह के छह सीट में भी नाम घोषित कर दे, क्योंकि उनको पता है कि Congress पार्टी तो कुछ कहेगी नहीं, वो उनकी दादागिरी करते रहेगी और हम कुछ कहेंगे नहीं। ये दुर्भाग्यपूर्ण है और ये कार्यकर्ताओं की हार है और कार्यकर्ताओं और कैडर कमजोर होता जाएगा। और शिवसेना यूबीटी को पड़ी नहीं है, वो अपने अहंकार में है, उन वो अपने खुद के आमदार नहीं बचा पाया अहंकार में, इसलिए उन्होंने दूसरी पार्टी कर ली और अलायंस पार्टनर्स के ऊपर वो दोष जमा रहे और ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि हमारे नेता ये होने दे रहे हैं।
मुंबई Congress, जो कि एक समय में, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, 2009 के ही चुनाव में मुंबई में Congress और एनसीपी ने छह की छह सीटें जीती थी। साउथ सेंट्रल की सीट एक मजबूत Congress की सीट रही है, वहां पे एकनाथ गायकवाड़ मजबूत रहे। नॉर्थ वेस्ट की सीट आप लोगों की बहुत मजबूत सीट रही। उसके बावजूद इन दोनों सीटों पर कैंडिडेट का ऐलान कर देना, तो क्या Congress इतना कमजोर हो गया है?
जब सीट शेयरिंग की बात चल रही है तो आप एक अलायंस पार्टनर कैसे बाहर आके सुबह Twitter या किधर भी अनाउंस कर सकता है, ये मेरी बात है। कल ही मुझे लगता है नाना पटोले जी ने कहा कि नहीं, सांगली की जो सीट है वो हमारी है, मुंबई के साउथ सेंट्रल में तो हमारी जो मुंबई Congress की अध्यक्षा है वर्षा ताई के पिताजी लड़ते आ रहे हैं, हम चाहते थे कि वर्षा गायकवाड़ जी लड़े उस सीट, मगर फिर भी अगर वो हमारी बातों को नहीं मद्देनजर रखते हैं और सिर्फ अनाउंस कर लेते हैं, तो ये अलायंस का क्या फायदा? अगर एक अलायंस से हमारी पार्टी ही कमजोर होती जा रही है तो उस अलायंस का फायदा क्या है?
तो दोष किसको देते हैं आप? ये जो इतनी बैठकें हुई, इतनी मुलाकातें हुई, एक Congress का नेतृत्व जाके लीडरशिप बात करता था सीट शेयरिंग को लेकर और उसके बावजूद ऐसे ऐलान होते तो फेलियर है।
फेलियर जरूर है। मैंने हमेशा कहा है कि हमें रीढ़ की हड्डी रखनी पड़ेगी। आ, मेरे मेरी सीट के बारे में भी वो तो असेंबली इलेक्शन बहुत दूर है, पर संजय राउत जी आए दिन कहते थे कि नहीं वो तो हमारी सीट है। मेरे टाइम में भी कभी किसी ने कहा नहीं, अभी भी कोई कुछ कहेगा नहीं, कभी लोग सिर्फ बोलेंगे नहीं हम हमें खेद है और चीजें आगे बढ़ती जाएंगी। लोग क्या है अपनी अपनी मिनिस्ट्री देख रहे थे अपने टाइम पे, अभी अपनी अपनी सीट्स देख रहे हैं या देख रहे कि नहीं हमारा सब ठीक हो, मगर संगठन का कोई सोच रहा नहीं। आज जो Congress के जो थोड़े बहुत ट्रोल्स है वो बोलेंगे नहीं ये गलत कह रहा है, मगर एक ना एक दिन आपको समझ में आ जाएगा कि Congress पार्टी को सबसे ज्यादा नुकसान शिवसेना यूबीटी ने ही किया है और आगे भी वो ही बड़ा दुश्मन रहेगी हमारा।
तो Congress इतनी बेबस क्यों है?
क्या पता Congress पार्टी हमारे खुद के जो अगर घर के सदस्य नाराज है तो आप अपने घर के सदस्य की नाराजगी दूर व्यक्त करेंगे या पड़ोसी की करेंगे? फिलहाल सिर्फ पड़ोसी की की जा रही है, घर के सदस्य छोड़ के जा रहे हैं। मिलिंद देवरा जी छोड़ गए, संजय निरुपम जी नाराज है, कितने लोग छोड़ छोड़ देंगे? अगर अपनी सीट्स की बात करेंगे, उनकी सीट्स पे शिवसेना आए दिन कहेंगे कि नहीं ये सीट हमारी है, वो सीट हमारी है, तो Congress लड़ेगी क्या? Congress के चार विधायक है मुंबई में। आप अगर 2009 की बात करें तो कितने विधायक थे? Congress की लहर थी। अगर 2024 में चार है, चार को मुझे तो रोज टारगेट किया गया, एक इंसान ने मेरे बारे में कुछ बोला नहीं, अगले भी टारगेट करेंगे, कोई बोलेंगे नहीं, चार से शून्य हो जाएंगे और क्या करेंगे और क्या होगा?
तो कुछ जगहों पे अब ये बात कही जा रही है कि जहां जहां सीटों की जो नाराजगी है वहां फ्रेंडली फाइट हो जाए, <laughs> ये विकल्प दिखता है आपको?
फ्रेंडली फाइट अगर होती है तो अलायंस का क्या मतलब है? मैं तो बोला फिर जो लड़ना है हम आप अलग अलग लड़ेंगे, फिर उसके बाद अगर देखना है तो ठीक है। 2019 में भी हमने कभी जिंदगी में सोचा भी नहीं था कि शिवसेना के साथ हम अलायंस करेंगे। मैंने खुद का चुनाव मुंबई के महापौर के सामने लड़ा था, शिवसेना के गढ़ में लड़ा था, तो हम जीते थे ना शिवसेना के अगेंस्ट भी। उसके बाद चलो अलायंस हो गया, जो हम नहीं चाहते थे, मैं नहीं चाहता था, वर्षा ताई नहीं चाहती थी। आज जो अलायंस को इतना तवज्जो देती है, उनको पूछिए, जब 2019 में पूछा गया था हम सबको, तो वर्षा ताई ने सबसे पहले कहा था कि नहीं हमें अलायंस नहीं चाहिए। अगर जब मैं बोलता था कि मुझे मुझ पे ये बीती है, मैं एक आमदार हूँ, मुझे निधि नहीं मिलती थी, मुझे पब्लिक फंक्शन में बुलाया नहीं जाता था, तो वर्षा ताई कहती थी कि मैं तो मंत्री होने के बाद मुझे नहीं बुलाते। तो इतनी जो बेबसी है वो क्यों है? अलायंस तोड़ दीजिए ना, फिर देखते हैं हम।
आप, आप जब ये बातें इतनी बेबाकी से कहते हैं Congress के प्रति, तो आप देखते ही होंगे सोशल मीडिया से लेकर तमाम जगहों पे कहा जाता है जिशान सिद्दीकी तो ऐसे भी अब नाम के Congress में है।
आ, जी जी देखिए, यही तो बात है ना, क्या है कि कोई भी अगर सच कहता है तो वो जो Congress के ट्रोल्स होते हैं जो कभी कभी उन्होंने अपने बिल्डिंग का भी चुनाव नहीं लड़ा होगा, तो बोलने के लिए तो ठीक है, कीबोर्ड है, वो बोलते रहेंगे कि नहीं आप तो छोड़ के चले गए, मगर असली में वो मेरी ट्वीट आज सेव कर सकते हैं। ये थोड़े महीनों में या थोड़े दिनों में उनको पता चल जाएगा कि हमारा दुश्मन कौन है। मैं तो यही कह रहा हूँ कि अगर हमारे अच्छे दोस्त है, मित्र है, अलायंस पार्टनर है, तो हमसे पूछे बिना वो ऐसे स्टेटमेंट्स कैसे मेक कर सकते हैं और हमारी पारंपरिक सीट में वो कैसे लड़ना चाहते हैं। अगर हमारे मित्र है तो हमसे पूछ के करिए और हमारे लोगों को वो टारगेट कैसे कर सकते हैं।
Congress एक राष्ट्रीय पार्टी है और राष्ट्रीय पार्टी होकर वो लग रहा है कि सिर्फ सत्रह और बहुत आ, कहा जाए तो शिवसेना का एहसान हुआ तो अठारह सीट मिलेगी और शिवसेना बाईस सीट पर लड़ेगी। ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति पैदा हो रही है, जिम्मेदार किसे मानते हैं?
देखिए, जिम्मेदार जो नेगोशिएट कर रहा है उनको मानूंगा, जिम्मेदार मानूंगा मैं शिवसेना यूबीटी के लोगों को जो आए दिन गलत गलत स्टेटमेंट्स मेक करते हैं नेताओं को ऊपर, हमारे कहते हैं कि नहीं दिल्ली के नेता सर्वश्रेष्ठ है और ये गांव गली के नेता तो कुछ है नहीं, मगर भैया गांव गली के नेता ही तो आपको चुनाव जीता के देते हैं ना। तो ठीक है, जो बात है, अगर हमारी वैल्यू नहीं है तो ऐसा ऐसा लग रहा है कि मुंबई महाराष्ट्र में लोकल लीडरशिप की कोई वैल्यू ही नहीं है। तो ठीक है, ऐसा है तो फिर दिल्ली के लोगों को आके मुंबई महाराष्ट्र में आप चुनाव लड़ाइए, देखते कौन कितना जीतता है। हमारी तो यही मांग है कि Congress पार्टी को अगर फायदा नहीं हो रहा है, जो सब कार्यकर्ताओं को पता है, कोई लोग आपको कहेंगे कोई लोग नहीं कहेंगे, मगर फायदे से ज्यादा हमें अलायंस से नुकसान ही होता आ रहा है और आगे भी नुकसान होगा क्योंकि नेशनल अलायंस नहीं है, हमारी विचारधारा कभी मैच नहीं होती है, तो अलायंस की बात ही क्या आती है उसमें।
विचारधारा मैच नहीं होगी तो क्या Congress का कैडर शिवसेना के लिए लोकसभा चुनाव में काम करेगा?
वो आप कैडर से पूछिए, अगर मैं कार्यकर्ताओं से बात करता हूँ तो आज भी कहते हैं कि नहीं करेंगे। शिवसेना का कैडर तो और भी मजबूती से कहता है कि नहीं हम नहीं करेंगे। तो ये आपसी जो ऊपर ऊपर में जो आ, मीठी चीज है, अभी आप इंडिया अलायंस की बात कीजिए, इंडिया अलायंस में मेरे सारे पोस्टर बने थे, मेरी हयात में हुआ था, मेरे मतदार संघ के को लगकर। एक या दो दिन पहले मुझे बोला गया कि नहीं आप Congress पार्टी के सारे बैनर्स को हटा दीजिए। उस मीटिंग में उद्धव ठाकरे जी थे, शिवसेना के यूबीटी के प्रमुख, और वो थे। तो मैं यही बोलना चाहता हूं आपको कि अगर ऐसी चीज होती है कि मेरे मतदार संघ में Congress पार्टी के बैनर्स रातों रात मुझे बोला जाए दिल्ली से और अनेक जगहों से, और मुझे कैसे तरीके से बात की थी कि नहीं अभी कभी आपको बैनर्स लगा लो, तो ये मनोबल कार्यकर्ता को टूटता है। तो शिवसेना इतनी इनसिक्योर पार्टी है क्या? <laughs>
एक आखिरी सवाल मेरा, राहुल गांधी की न्याय यात्रा निकाली गई, भारत जोड़ो यात्रा मुंबई में, कुल मिलाकर अब वो यात्रा को हम देखें और सीट सीट का ऐलान देखें तो ऐसा लगता है कि वो भारत जोड़ो यात्रा कम, शिवसेना के लिए यात्रा ज्यादा नजर आ रही है और अंत भी शिवाजी पार्क में हुई, उन जगहों पर तो Congress लड़ ही नहीं रही है।
नहीं, उसकी बात नहीं है। मुझे लगता है राहुल गांधी जी को हमेशा गुमराह किया जा रहा है। जब वो इधर आए भी थे तो उन्हें जो सही पिक्चर है वो बताया नहीं जा रहा है। मैं जब उनका पहला भी यात्रा था तो एक दस मिनट का टी ब्रेक मिलता था, तो हमें, मैं था, नसीम भाई थे, हम लोगों ने बहुत चीज़ें बातें करने की कोशिश की कि सर शिवसेना के साथ जो अलायंस है उसमें हमारा फायदा नहीं है, मगर क्या है कि जो उनके एडवाइजर्स है वो उनको सही चीज़ें बताते नहीं है। तो मुझे लगता है राहुल जी अगर सही लोगों से बात करेंगे तो उनको पता चलेगा कि Congress पार्टी का महाराष्ट्र में सच में दुश्मन कौन है और कौन नुकसान पैदा कर रहा है।
आखिरी सवाल, जिशान सिद्दीकी Congress कब छोड़ रहे हैं, नई पार्टी का दामन कब थाम रहे हैं?
बात देखिए, बात ये नहीं है कि जीशान सिद्दीकी Congress कब छोड़ रहे हैं। मैंने तो हमेशा से कहा है कि मैं Congress पार्टी में हूँ, Congress पार्टी ने ही मुझे छोड़ दिया है, मुझे पद से निकाल दिया है। और जिस हिसाब से चल रहा है कि आज संजय निरुपम जी कुछ बोल दे या मैं कुछ बोल दूं, कल अमीन भाई, असलम भाई कुछ भी कुछ बोल दे तो Twitter पे चालू हो जाता है, अरे ये भगौड़ा है, ये भगौड़ा है। तो भैया जो Twitter में जो सोशल मीडिया ट्रोल्स है उन सबसे ही चुनाव लड़वा दीजिए आप, क्योंकि हमारी तो कोई वैल्यू है नहीं आपको। या शिवसेना को Congress में मर्ज करके लड़ा लीजिए, क्योंकि ऐसा हो रहा है कि कुछ भी शिवसेना आए दिन बोलती जा रही है हमारे बारे में, कोई भी नेता के बारे में, तो एक ऐसा वक्त आएगा कि Congress में फिर कोई रहेगा ही नहीं। फिर कोई दुर्भाग्यपूर्ण है, हम सब बचपन से पैदाइशी Congress रहे हैं, मगर हमें, हमारे लिए कोई लड़ाई नहीं लड़ रहा है। अगर मुझ पे जो अन्याय हो रहा था, एक भी नेता अगर लड़ लिया होता तो मेरा दिल हमेशा उनके प्रति जीत जा गया होता, मगर कोई लड़ाई नहीं, सब अपने मंत्री पद बचाने के चक्कर में थे। मैं आए दिन Twitter पे बोलता रहता था, मीडिया पे बोलता था, दिल्ली का फोन आता था कि नहीं आप अलायंस तोड़ने की कोशिश कर रहे हो, आप मत कीजिए। अरे मुझे अलायंस तोड़ के क्या मिलेगा, मैं तो सिर्फ अपनी जो मुझ पे बीती है वो बोल रहा हूँ, और आज जो मुझ पे चार साल बीती है वो अलग अलग नेताओं पे बीतते जा रही है और मैं देख रहा हूँ ये दुर्भाग्यपूर्ण है, क्या करें।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए जिशान, जिशान सिद्दीकी, जिनका कहना है कि देखा जाए तो बीजेपी बाद में शिवसेना यूबीटी ग्रुप पहले Congress की दुश्मन है, और ये बात अभी लोगों को समझ में नहीं आ रही, लेकिन कुछ समय बाद जरूर ये बात लोगों को समझ आएगी। कैमरामैन धर्मेंद्र पांडे के साथ मृत्युंजय सिंह, ABP news, मुंबई।